दोस्तों, आप सोच रहे होंगे कि चीनी से हम टूटते गिरते बाल, सफ़ेद बालों को कैसे रोक सकते हैं। तो दोस्तों, इसके पीछे बहुत बड़ा कारण है, वो मैं आपको आगे बताऊंगा कि चीनी से हम इन चीज़ों को कैसे रोक सकते हैं। इसमें हम ऐसी कौन-कौन सी चीज़ें ऐड करेंगे जिससे हमारे बाल गिरना टूटना, अगर हमारे सर में डैंड्रफ है या वाइट वाइट सी जो आप देखते हैं दोस्तों रस्सी सी पड़नी स्टार्ट हो जाती है, वो दोस्तों कम हो जाएगी। बस आप इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, कोई भी पॉइंट मिस मत कीजिए, क्योंकि आधी अधूरी जानकारी दोस्तों आपको भी पता है किसी काम की नहीं है। आधी अधूरी जानकारी सिर्फ बात बनाने के काम आ सकती है। बाकी दोस्तों आप वीडियो के एंड तक बने रहें, हम बताएंगे आपको कि किस तरीके से इसको अप्लाई करना है, किस तरीके से इसको बनाना है। तो दोस्तों हमने चीनी ले ली है और साथ में दोस्तों हमने ले लिया है सरसों का तेल। अब सरसों का तेल तो दोस्तों बिल्कुल नेचुरल होता है, आपको भी पता है नेचुरल जो चीज़ें होती हैं वो हमारे शरीर के लिए कितनी फ़ायदेमंद होती है। यह दोस्तों एकदम बिल्कुल हमारे खेतों से आया हुआ होता है, तो यह दोस्तों वैसे भी बहुत ज़्यादा गुणकारी होता है और हमारे बालों को बहुत ही ज़्यादा ध्यान रखने में मदद करता है। दो मुँहे बाल, सफ़ेद बाल, अगर गंजा बनाना स्टार्ट हो गया तो उसमें दोस्तों यह हमारी बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। तो दोस्तों हमने लगभग आधे कप के आसपास इसमें हमने तेल डाल लिया है और अब दोस्तों हम इसमें ऐड कर रहे हैं चीनी। दो चम्मच हो गई, दो चम्मच के आसपास इसमें हमने चीनी ऐड कर दी। अब दोस्तों हम इसको अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे कुछ इस तरीके से। दोस्तों यह मिश्रण एकदम अच्छे से मिक्स हो जाता है, तब तक हम इसका वेट करेंगे। और यह दोस्तों हमारे बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होने वाला है। अगर एक बार इसे आप ट्राई कर लेंगे तो आप बोलेंगे वाह भाई वाह, क्या बात है, हमने सिर्फ इसमें तीन चीज़ों का इस्तेमाल किया और हमारे बाल इतने स्मूथ, सिल्की और सॉफ्ट हो गए, भी वाह क्या कहना। अब दोस्तों हमने इसका कद्दूकस कर लिया है और आप देख रहे हैं दोस्तों बिल्कुल मैंगो फ्रूटी जैसा इसका फ्लेवर हो गया है। अब दोस्तों इसमें हम ऐड कर रहे हैं दही को। लगभग दोस्तों डेढ़ चम्मच के आसपास इसमें हमने दही ऐड किया है। दही दोस्तों हमारे बालों के डैंड्रफ को हटाने के काम आता है, बालों को स्ट्रॉन्ग करता है और साथ ही साथ में दोस्तों हमारे बालों में शाइन लाता है, जिससे हमारे बाल सिल्की रहते हैं एकदम जैसे हमने कोई ओलिव ऑयल लगा रखा हो या कोई तेल लगा रखा हो। इसलिए दोस्तों दही का इस्तेमाल आप ज़रूर करें। तो अब दोस्तों इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। मिक्स करने के बाद दोस्तों इसको बताते हैं कि अप्लाई कैसे करना है। जैसे ही आप नहाने जाए दोस्तों, उससे लगभग एक से डेढ़ घंटे के बाद आप इसे अप्लाई कर सकते हैं। एक से डेढ़ घंटे पहले यानी सॉरी पहले आप इसे अप्लाई कर सकते हैं।
ये देखिए दोस्तों, हमने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब दोस्तों कुछ इस तरीके से आपको अपने सर के बालों पे लगाना है, अच्छे से मसाज करनी है। तो ये थी दोस्तों आज की हमारी यह रेमेडी। आपको कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आपने हमारे फेसबुक पेज या यूट्यूब चैनल को अभी तक फॉलो या सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों जल्द से जल्द कर लीजिए, क्योंकि ऐसी मैं ढेर सारी वीडियोस टिप्स आपके लिए लेके आता रहता हूं, तो आप मिस कर ना पाएँ। मुझे दीजिए दोस्तों अलविदा, मैं चलता हूं। आप अपना और अपनी फैमिली का ध्यान रखिएगा। तब तक के लिए बाय दोस्तों, मैं मिलता हूं ऐसी ही एक और मज़ेदार वीडियो के साथ आपको नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय दोस्तों, टेक केयर।